हलो फ्रेंड्स तो आज मैं आप लोगे लेकर आए हूं बहुत ही सरल और थोड़ी सी अलग नारियल के लड़ू की रेसिपी यह नारियल की लड़ू बहुत ही स्वादस्ट लगती है खाने में तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं इसकी रेसिपी में करें तो इसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है कच्छा नारिय उसको मैं अच्छे से वाश कर लिया है और इसका जदृब्रावन पारट होता है उसे में च्चील लेना हमारा इसको हम अच्छे से दरदरा पीस लेंगे जिसको हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे इसका यहां पर मैंने इसको पीस लिया है अच्छे से और एक कप में मेजरमेंट के लिए इसमें डाल दिया है तो यह एक कप से थोड़ा सा कम है तो आप मेजरमेंट के लिए कोई अंच सर बना था उसको मैस्में डाल देंगे इस तीन से चार मिनिट के लिए इसी तरह से रोस्ट कर लेंगे, सकी सुझासे थोड़ा कम यूजाए यूजर में पाम एक चौथाइका रूंड़ एक गप डूद्धम बर्यदक घ्रमत पर किया हुआ और जब नारिय अच्छे से दूद्ध को लें तो यहां पर हम डाल दें करेब हाफ कप पिसी हुई मिस्ट्री या फिर आप यहां पर चीनी भी यूज कर सकते हैं जरूरी नहीं कि वह पिसी हुई हो आप ऐसे भी उसमें डाल सकते हैं उसके बाद इन सभी को हम अच्छे से मिक कर लेंगे फ्लेम को कर देंगे low to medium flame और यह सभी जब अच्छे से मिक्स हो जाए और जब चीनी अच्छे से घुल जा इसके बाद हमें आपर ड़ीन खोवा तीन से चार बड़े चमच या आप इसकी जगापर तीन से चार बड़े चमच पाउडर भी आइड गर खोवा नही इसे मच्छे से पका लेंगे तो यह देखे फ्रेंड इससे हम एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे और जब यह थंडी हो जाए उसके बाद हम इसके लड़ू बनाएंगे तो यह देखे फ्रेंड से जो मिस्टन है वह हलका थंडा हो चुका है तो अब हम इसके छोटे- ले आना है यह देखे फ्रेंड इस तरीके से उसके बाद मैंने यहां पर सूख नारियल का बूरा लिया है और अगर आपके पास है तो आप इसकी कोटिंग करें और अगर नहीं है तो ऐसे भी लड़ू बहुत ही स्वाधश्ट लगती है तो इस तरीके से मिसमें कोट कर ले हैं तो यह लिजे फ्रेंड यह सारे लड़ू बनकर है रेडी तो इसे हम उच्छे से गार्निस कर लेंगे किसी ज्राइफ रूट से यहां पर मैंने काजू से उपर से डेगोरेट कर दिया है आप अपने मिन पसंद के ड्राइफ रूट से डेगोरेट कर सकते हैं और उसके पादे से सर्फ कर लेंगे तो ये लीजे फ्रेंट ये रेडी है हमारी जटपड बन जाने वाली नारियल मावा के लड्डू जो बनाने में बहुत ही आसान मुस्किल से 10-15 मिट में लड्डू बनकर तयार हो जाता है फ्रेंट्स और खाने में जुसका स्वाध है वो किसी होट फ्रेंट्स की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर हां तो एक लाइक जरूर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल मुझे बेल आगर उसे प्रेस करना ना पूलें और इस लड्डू की रेसिपी को जरूर ट्रा